मधेपुरा जिला के मुरलीगंज और बिहारीगंज थाना क्षेत्रों में सिलसिलेवार तरीके से एक के बाद हुई हत्या, गोलीकांड और काफी बड़ी मात्रा में अंग्रेजी शराब की बरामदगी को लेकर एक बार फिर जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने मुरलीगंज और बिहारीगंज के थाना अध्यक्ष की कार्यशैली पर सवाल उठाते हुए कहा कि बिहारीगंज और मुरलीगंज थाना क्षेत्रों में लगातार हत्याएं, गोलीकांड और शराब की बड़ी खेप का मिलना यह दर्शाता है कि यहाँ के थाना प्रभारी की कार्यशैली सही नहीं है। उन्होंने कहा कि मधेपुरा जिला का उदाकिशनगंज का दियारा इलाका इतना अशांत नहीं है जितना उससे कहीं ज्यादा मुरलीगंज और बिहारीगंज थाना क्षेत्र का इलाका अशांत है। दिलीप मंडल की हत्या, फिर लाल मंडल को गोली मारना, उससे पहले शर्मा नाम के बुजुर्ग की हत्या होना, लेकिन कार्रवाई के नाम पर जीरो बटे सन्नाटा है। उन्होंने कहा कि क्रिमिनल इलाके में खुलेआम घूमकर कानून का मजाक बना रहे हैं, बावजूद इसके थाना अध्यक्ष कोई कार्रवाई नहीं करते। पप्पू यादव ने सवालिया और सख्त लहजे में बोला कि मुझे समझ में नहीं आता आता है कि आखिर ऐसी कौन सी ताकत है कि इतना कुछ होने के बावजूद भी ऐसे नाअहल थाना अध्यक्ष अपने पद पर बने बैठे हैं। चंदन नाम के अपराधी ने फिर लालू मंडल को गोली मार दिया पांच आदमी के साथ मिलकर। आखिर यह कौन है, कितनी ताकत है इसके पास कि पुलिस गिरफ्त में वो नहीं आ रहा है। मधेपुरा के Jannayak Karpoori Thakur medical college and अस्पताल में इलाजरत मरीजों से मिलने और उन्हें आर्थिक मदद करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए पप्पू यादव ने अफसोस जाहिर करते हुए कहा कि उन्होंने मधेपुरा जिला के दो तीन थाना अध्यक्ष की शिकायत पुलिस महकमे के वरीय पदाधिकारी से की है। उन्होंने उम्मीद जताया है कि इन थाना प्रभारी की कार्यशैली की जांच कर मधेपुरा के पुलिस अधीक्षक उचित उचित कार्रवाई करेंगे। पप्पू यादव ने कहा कि इससे कबल भी मधेपुरा जिला के शंकरपुर के थाना प्रभारी के प्रति मेरा नजरिया यही था, जो बिना पैसा लिए ना धारा जोड़ते हैं और ना धारा को हटाते हैं, और यही नजरिया मुरलीगंज और बिहारीगंज के थाना प्रभारी के प्रति भी है। ऐसे पुलिस पदाधिकारी की वजह से इलाके की हालत दिन ब दिन बदतर होती जा रही है। वहीं पिछले दिनों मधेपुरा जिला के चौसा में पेश आया सड़क हादसे में गंगा स्नान के लिए जा रहे कांवरियों में से चार कांवरियों की मौके पर ही मौत होने और लगभग दर्जन भर कांवरियों के गंभीर हो रूप से घायल होने पर संवेदना व्यक्त करते हुए पप्पू यादव ने कहा कि सरकार का जो आपदा का प्रावधान है वो काफी जटिल है, जबकि जटिल नहीं होना चाहिए ताकि गरीबों को आपदा का लाभ आसानी से मिल जाए। पप्पू यादव ने कहा कि हमने फौरी तौर पर इस हादसे के शिकार हुए लोगों के परिजनों को बीस बीस हजार रुपए की आर्थिक मदद की है, लेकिन सरकार को इस हादसे में जिन चार महादलित परिवारों के लोगों की मौत हुई है उन उनके आश्रितों को चार चार लाख का मुआवजा और जो लोग घायल हैं उनके बेहतर इलाज की व्यवस्था फौरी तौर पर करनी चाहिए। क्या कुछ कहा जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने, आप भी सुनिए।
लगातार मुरलीगंज थाना के अंदर डेली शराब मिलना, मुझको लगता है कि आलमनगर चौसा जितना अशांत है उसे कई गुना ज्यादा मुरलीगंज और बिहारीगंज अशांत है।
दिलीप मंडल की हत्या, फिर लालू मंडल को गोली मार देना, इसके पहले शर्मा एक बुजुर्ग थे उसकी हत्या, और कोई कार्रवाई नहीं, क्रिमिनल ओपन घूम रहा हो। हमको समझ में नहीं आता है आखिर ऐसी कौन सी ताकत है कि इतने दिनों तक जो प्रभारी या जो लोग निकम्मे हैं वो उसी जगह पर बैठे हैं। फिर वही चंदन अपराधी ने लालू मंडल को मार दिया पांच आदमी के साथ। आखिर ये कौन है, इतनी कितनी ताकत है इसके पास? वो धराता नहीं है, एक्सीडेंट मरता नहीं है। हमें आश्चर्य होता है, हम इस इलाके के दो तीन थाना प्रभारी की शिकायत हमने डी जी साहब से भी की है और मैं अपेक्षा करूंगा यहाँ के एस पी से जो आज छुट्टी पर है कि दो तीन थाना प्रभारी को बदलना जरूरी है। जो पहले शंकरपुर के बारे में भी मेरा यही ऑब्जर्वेशन था कि वो बिना पैसा लिए ना धारा जोड़ता है ना धारा हटाता है, और यही ऑब्जर्वेशन दो तीन चार थाना प्रभारी के बारे में मेरी है। एक मुरलीगंज भी है, बिहारीगंज भी है, इस तरह के, और हालात दिनों दिन बदतर होता जा रहा है। दूसरी तरफ जो एक्सीडेंट रोड में हुआ, कल रात हम वहां भी गए थे, भपटियाही नदी से निकलने के बाद हालात अच्छे नहीं हैं। सरकार ने जिस तरीके से एक्सीडेंट या आग लगी या पानी ये आपदा से जुड़े हुए मामले को जितना जटिल कर दिया है कि आम आदमी को इससे बहुत जो मिलना चाहिए बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है। सबके सब गरीब थे। कल मैंने सारे परिवार को बीस बीस हजार रुपया हमने वहां पर दे दिया, लेकिन हमको लगा कि यहाँ की स्थिति क्या है। सरकार को अविलंब चार चार लाख रुपया महादलित परिवार से है, चार चार लाख रुपया, और जो घायल है उसकी हायर सेंटर में भी जरूरत पड़े ले जाने की तो ले जाना चाहिए। जिस तरीके से चौसा और आलमनगर के लगभग तैंतीस गांव में बाढ़ इन कर गए, तैतीस इन कर गया लगभग बाढ़, और पंचायत की स्थिति अच्छी नहीं है और वहां पर अभी किसी तरह का राहत नहीं पहुंचा। आखिर क्या कारण है कि चौसा, अभी मैं कल भपटियाही था, उसके पहले किशनपुर थे, अभी मैं नौभट्टा जा रहा, मैं रुकता कल यदि मेरा बड़ा आंदोलन नहीं, तीन मर्डर हो गया है, रोसड़ा में मेरा घेराव है, तो मुझको लगता है कि चौसा और आलमनगर पर अविलंब कैंप चलाने की जरूरत है, भीतर में नाव देने की जरूरत है, सरकारी नाव की आवश्यकता है, चापाकल की जरूरत है, और खास तौर पर पन्नी तत्कालीन जो और सांप की दवाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए चौसा और आलमनगर पर अभी तक हम उम्मीद करते हैं कि यहाँ के डी एम साहब तेज तर्रार है और चौसा आलमनगर के गांव में जा करके हमें उस पानी का फ्लो काफी ज्यादा गंगा और कोसी, खासतौर पर जो नॉर्दर्न कोसी है जिसका बाईस किलोमीटर पहले ही धारा जो है चेंज हुआ है, उस पर प्रेशर ज्यादा है। जिधर कम हुआ वहां गांव की कटाव ज्यादा शुरू हो गई है। यह सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। उस समझिए कि लगभग धान की फसल खत्म हो गई, तो सरकार को मूल्यांकन करके एक तो सीवरेज पर ध्यान देने की जरूरत है ताकि पानी निकाला जा सके। तो जो बांध के बाहर का है वहां पर हम किसान काम करें, सीवरेज के चलते वहां की स्थिति बुरी हो गई। और दूसरी तरफ धान जो भी कुछ भी लगा, इस बार पानी नहीं थी जिसके चलते धान का बहुत फसल अच्छा हो नहीं पाया। तो नतीजा हुआ कुछ भी जीने की जो उसका जो माध्यम था एट रैंडम बाढ़ आने के चलते, जबकि पंद्रह अक्टूबर के पहले तक दो तीन बार बाढ़ आएंगे, हम समझते हैं सरकार को उसका मूल्यांकन करके मुआवजा, खासतौर पर जो कोसी का जो इलाका है, जो नदी का, फिर सीमांचल का और मिथिलांचल का, उधर महानंदा है, गंडक है, केहर है, कन्हर है, इधर कमला है, कोसी है, ये जो इलाका है ये कंप्लीट पानी से डंप हो चुका है। आप देखिएगा तो हम लौ, लौकी पर चल सकते हैं। तो इसलिए मेरा डिमांड है कि सरकार अविलंब फसल मुआवजा के साथ साथ सीवरेज पर ध्यान दे। जबकि एंटी इरोजन पर करोड़ों अरबों रुपया का काम हो जाता है, तो फिर फ्लड फाइटिंग पर इतना करोड़ों अरब रुपया क्यों हम लगाते हैं? ये जांच का विषय है और इस पर हम बराबर बोलते रहे हैं। हम मेरा फोकस अस्पताल होगा ताकि हम बात करेंगे, ताकि यहाँ की सारी जो खास तौर पर पूरा का पूरा प्लांट बंद है और आउटसोर्सिंग पर ही सबसे ज्यादा जो स्थिति है, और अल्ट्रासाउंड सिर्फ रेडियोलॉजिस्ट के चलते नहीं है, उस पर हम मेरा ध्यान रहेगा।